नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। Dk Yadav news में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम देखेंगे pakistani media की एक और लेटेस्ट डिबेट। लेकिन उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।
अंदर बताने जा रहा हूं कि जनरल बाजवा ने अपना आखिरी खुफिया दौरा जो यूरोप का किया, कहां पर उनका जहाज कितनी देर तक पार्क रहा, उस जहाज में कौन-कौन बैठा हुआ था।
मुलाकात के लिए जिनेवा में इकट्ठे होंगे। अब ये इत्तेफाक है या बाकायदा इस काम के लिए मनसूबाबंदी की गई है कि मरियम औरंगज़ेब साहबा ने अपने एक ट्वीट के ज़रिए ये बताया कि मरियम सफदर या मरियम नवाज़ सर्जरी के लिए जिनेवा पहुंच।
कि जब ऑपोजिशन में थी मरियम नवाज साहिबा तो यहाँ पर थी और मौजूद थी और वो कहती थी, जलसों में जाती थी और बड़ी ज़बरदस्त उन्होंने एक एजिटेशन किया है। वो उन्होंने कहा।
गालिबन कि अगला लाहे अमल सियासी क्या अपनाना है।
पाकिस्तान की तारीख में यह पहला दौरा आर्मी चीफ के ओहदे के ऊपर किसी शख्स का खुफिया रखा गया। आर्मी चीफ उस टाइम के जनरल बाजवा उस खुफिया दौरे के अंदर किस किस को मिले किसी को मालूम नहीं, सिक्योरिटी एजेंसीज को मालूम नहीं हुआ। बेल्जियम में उनका तैयारा किसने पार्क किया, वो बेल्जियम से किस मुल्क गए, और ठीक उस टाइम पर जब पाकिस्तान में इमरान खान की हुकूमत को हटाने के लिए पीडीएम ने, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने अदम एतमाद कौमी असम्बली में पेश करने की तैयारी कर दी थी, उसी टाइम जब इमरान खान रशिया जा रहे थे तो जनरल बाजवा ने यूरोप का खुफिया दौरा किससे मुलाकात करने के लिए किया। कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स है, मैं आपको इस वीलॉग के अंदर बताऊंगा। पूरी वीडियो सुनेंगे तो आपको सारी कहानी, सारी खबर की समझ लगेगी। ये वक्त था 18 फरवरी से 22 फरवरी का, यानी उस टाइम जब पीडीएम इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद की तैयारी कर रही थी, इमरान खान रशिया जाने की तैयारी कर रहे थे। अचानक पिंडी से एक चार्टर्ड तैयारा, यानी जो आर्मी चीफ इस्तेमाल करता है जेट तैयारा, वो इस्तेमाल किया गया पिंडी से बेल्जियम, यानी जनरल बाजवा बेल्जियम के। मैं आपको तमाम तर फैक्ट्स, तमाम तर प्रूफ्स भी दिखाऊंगा कि कौन कौन उस जहाज में मौजूद था। और खबरें ये भी हैं कि जब जनरल बाजवा वहां पर बेल्जियम गए, वहां पर उनका तैयारा पार्क हुआ। उसी टाइम पर बेल्जियम के अंदर एक इंतहाई इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस चल रही थी अफगानिस्तान के मामले पर, सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि उस कॉन्फ्रेंस में भी जनरल बाजवा ने शिरकत नहीं की। पहले आप एक खबर देखिए, उसके बाद मैं आपको तफसील बताऊंगा कि कैसे कैसे जनरल बाजवा के इस दौरे को खुफिया रखा गया, वहां पर किन किन लोगों से जनरल बाजवा की मुलाकात मुमकिन तौर पर हुई। खबर यह है, Bajwa's mysterious trip to Europe accompanied by Asif Ghafoor. यह खबर अब से दो दिन पहले एक वेबसाइट ने लगाई है कि जनरल बाजवा का मिस्टीरियस यानी एक खुफिया, एक सस्पिशियस किस्म का दौरा था यूरोप का, और जिसमें जनरल आसिफ गफूर उस टाइम के जो कोर कमांडर थे क्वेटा के, यानी उनको क्वेटा कोर कमांडर लगाया गया था, वो थे आसिफ गफूर साहब जनरल बाजवा के साथ। अब इसके नीचे देखें, इसके नीचे लाइन लिखी है, it is pretty interesting read particular where report claims that Bajwa's jet remained parked in Belgium. यानी बेल्जियम में जनरल बाजवा का तैयारा पार्क रहा, जनरल आसिफ गफूर तैयारे में ही बैठे रहे और जनरल बाजवा वहां से किन किन लोगों को मिलने गए। अब जब आप ये पूरा आर्टिकल देखेंगे, ये पूरी खबर देखेंगे, पूरे मुकम्मल तौर पर थ्रेड है, मुकम्मल तौर पर कई ट्वीट्स के ऊपर मबनी ये खबर है, जिसमें ये लिखा गया है कि जब पीडीएम यहां पर अदम एतमाद की वोट की तैयारी कर रही थी, 18 से 22 फरवरी तक म्यूनिख में एक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस हो रही थी अफगानिस्तान के मामले पर। इंटरेस्टिंगली जनरल बाजवा ने उस कॉन्फ्रेंस में शिरकत नहीं की।
जी के मुज़ाहमत होगी तो मुफाहमत होगी और फिर दुलेरी से कुछ बयान भी देती थी, सब कुछ वो सारी जगह अपनी जगह पर मुझे वो बातें मौजूद हैं। मतलब कि उनकी जो लगन मुझे नज़र आती थी ना as a politician for her own party and for her political objectives, वो एक नेक्स्ट लेवल पे नज़र आती थी। आप उससे इख्तलाफ कर सकते हैं, वो अपनी जगह पे है, ठीक है कि वो ज़ाती सियासी मफादात के लिए काम कर रही थी, लेकिन उसमें एक मुझे जज्बा, पैशन नज़र आता था। वो मुल्क को हमने प्रॉब्लम से बाहर निकालना है, महंगाई ख़त्म करनी है, इमरान खान नलायक है, ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन, ये सारी बातें होती। अब हुकूमत आई है, Maryam Nawaz is nowhere, she is nowhere, where is she? एक आम पाकिस्तानी के साथ जो कुछ हो रहा है, पीडीएम के दौरे हुकूमत में तेरह जमातें इकट्ठी हो गई हैं। मियां नवाज शरीफ साहब जिनके बारे में ये लोग कहते हैं कि वो असल लीडर हैं और मुल्क की उमंगों के तर्जुमान हैं और दिलों के कायद हैं, किधर है मियां नवाज शरीफ? वो दिलों के कायद हैं कहां पे? अब तो हुकूमत आए आठ महीने हो गए, सगा भाई वजीर आजम है, मियां साहब हैं कहां पे? क्यों नहीं वापस आ रहे? आज एक गरीब आदमी पे जो कुछ गुजरी है, जो मैंने कहा है एक डेढ़ महीने में मुर्गी के गोश्त में सौ फीसद इजाफा हुआ है। गरीब आदमी अपने बच्चे को मुर्गी का गोश्त नहीं खिला सकता पीडीएम के दौरे हुकूमत में। वो लोग लंदन में बैठे हुए, तो मुझे बताएं कि कनेक्शन क्या है हमारी पॉलिटिकल एलीट का और अवाम का। अवाम किन हालात में है, हमारे पॉलिटिकल एलीट किन हालात में।
ये बताइए कि अगर मरियम साहिबा आ जाती हैं और नवाज शरीफ साहब आ जाते हैं तो आपके ख्याल में और मेरे ख्याल में क्या अवाम की तकदीर बदलेगी? क्या मेहनत कशों को उनका हक मिलने लगेगा? क्या महंगाई कम हो जाएगी? मेरे ख्याल में नहीं होगी, क्योंकि ये जो आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि वो जो जोश जज्बा नज़र आता था ना मरियम साहिबा का, क्यों नज़र आता था कि उस वक्त वो अपने ख़ानदान की सियासत और अपने ख़ानदान का बिजनेस बचाने के लिए बाहर निकली थी।
जी।
वो जमहूर के लिए नहीं निकली थी, वो अवामी हकूक़ के लिए नहीं निकली थी। उनकी जो फौज की मुखालफत थी वो इसलिए नहीं थी कि वो अवाम के राइट्स के की तर्जुमानी कर रही हूँ, बल्कि वो अपने ख़ानदान और अपने वालिद को बचाने के लिए निकली थी और जो भी उनके मफादात हैं।
हम्म।
तो अगर हम इस चीज़ पे क्लियर हो जाए ना, और हमारे यहाँ जो बात मैं कहता हूँ कि सो कॉल्ड लिबरल है, हमारे बेचारे कंफ्यूज लिबरल जो हैं या नीम पुख्ता लिबरल हैं, वो समझते हैं कि जी वो कोई फौज मुखालिफ बयानियाँ लेके निकली थी। तो हमारे यहाँ कुछ फिक्री मुगालते जानबूझकर फैलाए गए हैं। वो फिक्री मुगालता ये भी यही था कि जी ये कोई बड़ा कोई जमहूर और जमहूरियत की लड़ाई लड़ रहे हैं। तो
पहुंच रही हैं, बल्कि इस वक्त तक पहुंच चुकी होंगी। और आपको याद है कि वो जब पाकिस्तान से जा रही थी, जब उनकी ज़मानत वगैरह हो गई, केस ख़त्म हो गए, तो उस वक्त भी ये बताया गया था कि एक ऐसा इलाज है जो पाकिस्तान में मुमकिन नहीं है और वो सर्जरी उन्होंने लंदन में करवानी है। यानी लंदन के बाद अब जिनेवा। और साथ ये भी बताया गया कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब भी अपने मुआलिज से सलाह मशवरा करेंगे। यानी कभी वो सलाह मशवरा अमेरिका में हो रहा है, कभी लंदन में हो रहा है, कभी जिनेवा में हो रहा है। पाकिस्तान यहाँ तो कोई इतने काबिल डॉक्टर है ही नहीं है, इतने सर्जन है ही नहीं हैं जो उन बीमारियों का इलाज कर सके जो कि साबिक वज़ीर आज़म और उनके अहल ख़ाना को लाहक हैं। अल्लाह करे उनको ऐसी बीमारियाँ, ऐसी बीमारियों से जान छूटे जिसके लिए उन्हें इलाज की खातिर कभी एक मुल्क और कभी दूसरे मुल्क का जाना पड़ता है। बड़ा मुश्किल होता है ये सफ़र। अब एक ऐसे मौके पे है और ये मालूम नहीं इत्तेफाक है या बाकायदा मनसूबाबंदी की गई कि अगले ही हफ्ते वज़ीर आज़म हमारे पहुँचेंगे जिनेवा। शहबाज शरीफ साहब 9 और 10 जनवरी को पाकिस्तान के हवाले से एक कॉन्फ्रेंस है, डोनर्स कॉन्फ्रेंस उसको कहते हैं। इंतहाई सख्त सर्द मौसम है इस वक्त और इसको नाम दिया गया कि पाकिस्तान में जो गुज़िश्ता साल सैलाब आए थे जुलाई अगस्त में, उसके नुकसानात से डोनर्स को आगाह करना है ताकि उनसे कुछ इमदाद मिल सके।
क्या मरियम नवाज साहिबा पहले आएंगी, जैसे कि ऐलान हुआ बहुत दफ़ा, लेकिन अब मेरे ख्याल से आना पड़ेगा। उसकी वजह कि इलेक्शन भी ज़ाहिर इलेक्शन ईयर में ऑलरेडी हम हैं, और ये बात भी इम्पोर्टेंट है कि नवाज शरीफ साहब, देखें आपकी जो जो भी हैसियत होती है ना, नवाज शरीफ साहब की जो भी इस वक्त पॉलिटिकल हैसियत है वो उनका सियासी सरमाया है, वो पॉलिटिकल कैपिटल जो कहते हैं ना, हमने लूज किया है। उस पॉलिटिकल कैपिटल को अगर वो उन्होंने लूज करते गए तो फिर उनकी अपनी हैसियत कम से कम होती जाएगी। तो उसको उन्होंने रिकैप्चर करना है पंजाब के अंदर ख़ास तौर पे।
हम्म।
और रिकैप्चर करने के लिए ज़रूरी है कि वो कम से कम मरियम नवाज तो वापस आए, क्योंकि हमजा जो हैं, हमजा शहबाज, वो ज़ाहिर शहबाज शरीफ साहब के साहबजादे हैं, लेकिन उनमें वो कायदाना कायदाना सलाहियत जो है वो नहीं है।
सलाहियत नहीं।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, बाजवा के खिलाफ जब से बाजवा आर्मी चीफ के पद से हटा है तब से बाजवा के खिलाफ लगातार एक से बढ़कर एक कैंपेन चल रही है और बाजवा के खिलाफ बड़े बड़े खुलासे भी होते हुए नजर आ रहे हैं। जब पाकिस्तान का आर्मी चीफ था जब बाजवा, तब बाजवा के सामने कोई भी मुंह नहीं खोलता था, क्योंकि पाकिस्तान में प्रधानमंत्री से ज़्यादा पाकिस्तान में आर्मी चीफ की पावर होती है। इसीलिए पाकिस्तान में कोई भी आर्मी चीफ के खिलाफ ना तो कोई बयान दे सकता और ना ही पाकिस्तान में आर्मी चीफ के खिलाफ बोल सकता है। अब बाजवा का खुफिया दौरा यूरोप का, उसकी पोल सामने आई है, जिसमें pakistani media बातें कर रहा है कि बाजवा अकेला खुफिया दौरे पर यूरोप गया था, जिसमें बाजवा ने पता ना क्या क्या किया था। और पाकिस्तान में एक पाकिस्तान के रिटायर जनरल ने बाजवा के खिलाफ काफ़ी बड़ा ऐलान भी किया था कि बाजवा पाकिस्तान की टॉप फोर एक्ट्रेस के साथ रात बिताता था। दूसरी तरफ मरियम नवाज लंदन से जिनेवा पहुंच चुकी हैं। pakistani media का कहना है कि मरियम नवाज लंदन से अब सर्जरी कराने जिनेवा पहुंच चुकी हैं। वहां पर पाकिस्तान का पीएम शहबाज शरीफ भी जाएगा। आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।